मागायत्री के सानिद्धे में आज हम यूत इंपावर्मेंट कारिकरम करने का इस एतिहासिक गान्नी मैदान की दर्ती पर शुरुवात करने हम लोग जा रहे हैं इसमें हमारे जितने भी जिला से जहां से भी जो भी भाई बहन आए हैं जो भी मातायबाने आई है प्रांतिय युवा प्रकोष्ट अखिल विश्वगायत्री परिवार की इकाई आपका हार्दी कभी नंदन करता है नमन बंदन करता है चरन असपर्स करता है बहुत सारे भाई बहनों को लग रहा होगा कि इस गांदी मैदान की धर्ती पर मैंने आकर यहां बिछाए हुए दरी पर बैटे हैं मैंने कई बार का इक ब्यक्ति का कारिक्रम होता है तो वो कुर्सी रहा जाता है दरी रहाता है मन्च होता है लेकिन जब इस्वर का कारे होता है तो वो इस्वर का गोध हो जाता है तो आप जितने भाई बाणे आँ बैटे हैं ये परम पुझ गुर्दें और बंदनिय माता जी की गोद में बैटे हैं, उनके आचल की छा में बैटे हैं, इस कारिकरम में बहुत कुछ मिलने वाला है, आपको बताते चले कि इस कारिकरम आपके जीवन का लाइफ चेंजिंग स मिनार है, जो भी हमारे मताएं बहने आई हैं, भाई बाण आए हैं, अभी बहुत सारे भाई आ रहे हैं, लोगों को लगता है कि ये गायतरी परिवार, इवाप्रकोस्ट जाएंगे इस कारिकरम में क्या देगा, कैसे देगा, क्या मिलेगा हमें, आपके जीवन की तमाम समस समस्याओं का समाधान मिलेगा, आपके जीवन में स्टडी को बेहतर कैसे करें, अपने कैरियर को संदार कैसे बनाएं, स्ट्रेस से कैसे अपने आपको दूर रखें, उस्ट्रेस आने पर हैंड्ल कैसे करें, हर घर में अभी भावक अपने बच्चे को बेहतर वविष्य के लिए पटना भेशते हैं क्या वो बच्चे उस अभिभावक्त से समझ पाते हैं उनकी बातों को मान पाते हैं आज रिक्सा चालक से लेकर देखिए बड़े लोग हर ब्यक्ति सिक्चा के पीछे भाग रहा है मेरा बेटा सिक्ची तो मेरा बेटा सिक्ची तो आईएस बने आईपीएस बने रेलबे में जाए बैंक में जाए एससी में जाए लेकिन भारत जैसी अध्यात्मिक भूमी पर भी आप देखेंगे कि ब्रीद आश्रम खुलते जा रहा है और जब उस ब्रीद आश्रम में जाके उन माता पिता से मिलेंगे तो महसूस करेंगे क वो किसी आईएस के माँ है तो किसी आईपीएस के पिता जी है आखिर ये सिक्षा अगर बनुस्य को इंसानियत के तरफ ले जाती ब्यक्ति के ब्यक्तित्तों को प्रकर बना देती तो भारत जैसे अध्यात्मिक रास्ट में इतना ब्रिदास्रम नहीं होता कई लोग कहते हैं स और जब संसकारा के अंदर आता है तो सधार्ण गारेरिया का लड़का सिवाजी बन जाता है नास्तिक नरेंद्र भीवेक अनंद बनते हैं पेपर देचने वाले ब्यक्ति कलाम बनते हैं ऑर्द्रगन फकिर गांदी के नाम से जाने जाते के सथारन झाल ईए honest कर नेन k ल报न लृ Сп mo हैं वी आपश लारे नीई यह संस्कार का प्रभाव महम होता है और इसी समस्कार को मेलों ने रिए इसे और फृप 30 मेंटिंट 17 ये हम सब के प्रेणा शुरुत परमादर्निय चिन्में भैया हम सब को बताएंगे जो आप MRCP लंदन प्रती कुलपती देव संस्कृती बिश्व बिद्याले आप हम युवाओं के लिए एक बड़े भाई के रूप में एक अभीभाववक के रूप में उगली पकर कर चलना सिखाने से लेके अपने उद्वोदन के माध्यम से दसा और दिसा बदलने का परिकारे करते हैं हम सब के बीच में आप मुक्यवक्ता के रूप में आएंगे यह प्रांती है युवाप्रकोस्ट बिगाद 28 बरसों से जिन युवाओं को सीचने का काम किया है इन युवाओं में से बहुत सारे ऐसे भाई हैं जो बरतमान में, पटना में, बिहार में कई ऐसे जिले के डियम है IPS है, SP है कई अपने BPSC कंप्लीट करके गए है कई भाई रेलबे के बड़े पदा दिकारी है कई भाई ऐसे है जो इंविवियस डॉक्टर है कई भाई रेलबे में है SSE में है, BANK में है CPO में है, CPS पटना के दिहार के तमाम जिला पटना के मैकसिमम आप जब जा कर देखेंगे ब्रांच में, BANK के ब्रांच में अपने भाई बान है उन में से कुछ भाईयों को हम आपके सामने भी दिखाएंगे अपने सबल प्रति भागी के रूप में कि ये गायत्री मंत्र केवल बेक्ती के जीवन को परिवर्तित नहीं करता है ये गायत्री मंत्र जब युवाओ के कलब में आग भरता है तो किसान का बेटा IRS बन जाता है तादरन से परिवार में जन्म लेने वाले का बेटा डिश्टिक जजश बनते है कोई बैंक में जाता है, कोई रेल बे में जाता है ये गायत्री मंत्र मेरे मित्ड ये तै करना है कि आपने जीवन में बहुत सारा IPL का मैच देखा घंटो देखा, टेस्ट मैच देखा, लंगे समय तक आपने सिनेमा हॉल में समय बिताया ये भगवान की गोद का एक दिन का समय अगर आप सकार कर लेते हैं तो आपके माता पिता धन्य हो जाते हैं जिसने बच्पन में आपको उंगली पकड़ कर चलना सिखाया था गोद में बैटा कर दुनिया दिखाई थी जो माता पिता धन्य हो जाएंगे जो कभी मुस्कुराते हुए कहते हैं हतासा निरासा के उस दोर में अपने बच्चे का चेहरा देखे अपने अलाद और संतान का चेहरा देखे तुझे सुरज का हो या चंदा तुझे दीप का हो या तारा मेरा नाम करेगा रोसन जग में मेरा राजदुलारा उनका जीवन धन्य हो जाएगा जहां बर्तमान समय में पदाधिकारी बनके लोग अपने माता पिता को पैरेंट्स हा उसमें बेजते हैं वैसी स्थिती में आप अपने पिता को बुढ़ापे में दो वक्त की रोटी और समय पर दवा की बेवस्ता बना देंगे उन्हीं लोगों के लिए कहा गया है प्यार से स्ने से जिनको पाल पोस के जिन्होंने पाल पोस कर आपको बढ़ा किया है उन्हीं लोगों के लिए कह गया है उनकी माताएं मन में भाव से यह सवार्ती और सजाते हुए काती है और वो बच्चे भी उन्हें भाव से समर्पीतों करकाते हैं तेरे दामन में लाकों सितारे होंगे तो होंगे है फलक मुझे मेरी मा की महली ओहनी अच्छी लगती है मेरी मा की महली आचल अच्छी ल नहीं है इस्वर के पास कोई उपता नहीं है कई भाई काते हैं मेरे पास टाइम नहीं है निमंत्रन तर लाखों लोगों को दिया गया था जब राम का दिया भियान था तो बंदर भालुओं के पहले बड़े राजे राजवायों निमंत्रन दिया गया उस निमंत्रन में चारों लोग जुट जाते हैं लेकिन जीवन की सफल दिसा और दसा बदलने के लिए मुठी बोर लोग आते हैं क्यूंकि बीज थोड़ा होता है उससे फसल का गुना बनाया जाता है ये सामने बीज बैठा हुआ है अपने आपको धन्य मानेंगे अपने परिवार को अपने को इतना मजभूत बनाते हैं कि गांधी जैसे व्यक्तित्तों के धनी व्यक्ति को पत्र लिख कर भेजना पड़ता है कि बाबू राजिंदर बाबू आपके देश की अजादी में माती आवा सकता है मुझे मालूम है कि आपके परिवार में आपकी भी इस देश से अधिक आ नहीं करेंगे तो यह देश गुलाम रह जाएगा आई इसी राज्य के प्राजंदर बाबू अपनी मां से कर्बद प्रारतना हुए कहते हैं मां मुझे मालूम है कि मेरे जाने के बाद तेरी जिन्दगी में बहुत करस्ट आएंगे लेकिन एक मां अगर क्योस्ट जेलती है और लाको माता इस भारत मा की गोद में अजाद हो जाती हैं तो मुझे माक करना मैं भारत मा को अजाद करने जा रहा हूं इस परिवरतन की भूमी का अब सबसे कड़बद प्रार्तना है कि पूरी सालिंता के साथ आप इस कार्कम को इंजुआ करिए और सब को निमंतरन के आता है और वहाँ नहीं करिएगा मेरा दोस्त क्यों नहीं आए बहुत सारे राजा माराजा नहीं आए हंत में भगवान अपना काम सिरीडाम ने कहा मैं तो अपना काम बंदर भालू से करवा लूगा और इस वर किसी को खाली नहीं रखते कभी नहीं रखते लोगों ने कहा आए बंदर भालू क्या करेगा और वहीं बंदर भालू अब इहां दाबे नल निल ते लेके सुपरिव तक सारे द्लगे और राम का अभियान सफल हुआ उसमें से कई लोगों ने पुछा सफलता के बाद भिला क्या नल निल को देखिए उस समय का सुपर आई आई टी अंभोसित किया गया पत्तर पर राम लिख देते थे और पानी में तेरने लगता था उस समय सुपरीव को किसकिंदा का राज मिला दिवीशन को लंका का राज मिला फिर लोगों ने पुछा इतना मेहनत करने वाला हनुमान को क्या मिला मेरे मित्रे आज पूरी दुनिया घुम कर देखेंगे जितना राम का मंदिर नहीं है उससे हजार गुना अधिक हनुमान का मंदिर है भगवान किसी को खाली नहीं रहने देते वो राम का कारिक्रम था ये सिरी राम का कारिक्रम है